अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बहुत ही मज़ेदार Alu matar waly chawal बनाएंगे। उसके लिए सबसे पहले हम बर्तन में ऑयल डालेंगे और एक अदद प्याज डालेंगे। इसे अच्छे से फ्राई करेंगे डार्क ब्राउन होने तक। जैसे ही प्याज फ्राई हो जाएंगे हम इसमें एक खाने का चम्मच लहसुन का पेस्ट डालेंगे। इसके बाद हम इसमें अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। जैसे ये फ्राई हो जाएगा फिर हम इसमें एक अदद टमाटर डालेंगे। इसके साथ ही हमने आधा किलो आलू लिए थे, अब हम वो इसमें डालेंगे और अच्छे से आलूओं को भूनेंगे। अब हम इसमें आधा किलो मटर ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे, सब्जियों को अच्छे से पकाएंगे। Alu matar waly chawal तो सर्दियों में बहुत ज़्यादा बनते हैं, गरम-गरम खाने का मज़ा आता है। थोड़ा सा पानी ऐड करके सब्जियों को अच्छे से भूनेंगे। फिर हम इसमें स्पाइसेस ऐड करेंगे। सबसे पहले एक खाने का चम्मच नमक ऐड करेंगे और कुटी हुई लाल मिर्च। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। साथ ही हम इसमें ज़ीरा और काली मिर्च ऐड कर देंगे एक खाने का चम्मच। अब हम इसमें चावलों के हिसाब से पानी ऐड करेंगे और इसमें बॉयल आने देंगे। फिर हम इसमें चावल ऐड करेंगे। एक किलो हमने चावल लिए थे, उनको साफ़ करके भिगो के रख दिया। जैसे ही पानी में बॉयल आएगा हम इसमें चावल ऐड करेंगे। अब हम इसमें काली मिर्च का पाउडर और गरम मसाला ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे और पानी में बॉयल आने देंगे। जैसे ही पानी थोड़ा खुश्क हो जाएगा हम इसे दम पे लगा देंगे। तकरीबन पाँच मिनट तक अब हम चावलों को दम पे लगाएंगे। तो देखिए जी हमारे चावल तैयार हैं, बहुत ही मज़ेदार। आप इसको अचार के साथ खाएं तो ज़्यादा मज़ा आता है। अब हम इसको डिश आउट करेंगे। उम्मीद करती हूँ आपको ये सिंपल सी रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें, bell icon का बटन भी प्रेस कर दें। मिलते हैं आपसे अगली video में। अपने बहुत सारा ख्याल रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।